दोस्तों Excel एक one of the popular and demandable software बन चुका है, जिसका यूज आप डिफरेंट प्लेसेस पे देखते हो। चाहे मैं बात करूँ एक छोटी ऑर्गेनाइजेशन या फिर एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन, हर जगह हम Excel का यूज देखते हैं। और अगर आप Excel पे वर्क करना चाहते हो तो ये ज़रूरी है कि Excel के जितने भी टैब्स हैं उन सब की नॉलेज आपको होनी चाहिए। अभी रिसेंट की जो हमारी वीडियोस हैं उनमें मैं बाकी के सभी टैब्स कवर कर चुका हूँ, चाहे मैं बात करूँ होम टैब की, इंसर्ट टैब की, page layout tab, formula tab, data tab, review tab, सारे टैब्स कंप्लीट हो चुके हैं। बस बच गया है तो बस एक View Tab. और मैं आपको बता दूं कि ये जो View Tab है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इवन इसमें दो तीन ऑप्शंस तो ऐसे हैं जो कि इंटरव्यू में 99% कंसिडर किए जाते हैं, क्योंकि इनका यूज बड़े डेटा के लिए बहुत ज़्यादा होता है। तो View Tab आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आप एक अच्छे Excel यूजर बनना चाहते हो तो आपको View Tab के ऊपर ये कंप्लीट ट्यूटोरियल को पूरा देखना चाहिए। I know कि वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है, बट बिलीव मी कि आपका जो टाइम आप इसमें इन्वेस्ट कर रहे हो उसके बाद View Tab से रिलेटेड आपके माइंड में कोई भी डाउट नहीं रहने वाला। एक छोटी सी रिक्वेस्ट और है कि अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो नॉर्मली ध्यान देते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, और यहाँ पे जो हमारा सबसे पहला सेक्शन है View Tab में वो है वर्कबुक व्यूज, जिसमें आपको मेनली चार ऑप्शंस मिलते हैं, एक नॉर्मल, एक page break view, page layout and custom views. Normal की अगर मैं बात करूं तो ये जो भी आपको नॉर्मल लुक यहाँ पे नजर आ रहा है, किसी भी मैं बात करूं शीट की या वर्कबुक की, तो ये इसका नॉर्मल व्यू है। बाय डिफॉल्ट यही सेव्ड होता है तो यही आपके सामने आ जाता है। ऐसा करते हैं इसे एक डेटा के साथ देख लेते हैं ताकि थोड़ा और अच्छे से ये चीज आपको समझ में आ सके। तो मैं क्या करता हूँ, फाइल में जाता हूँ और मैं कोई दूसरी यहाँ पे जो भी हमारी फाइल है वर्कबुक है वो मैं खोल लेता हूँ। तो यहाँ पे हम ओपन कर लेते हैं हमारी ये वाली जो फाइल है, ये वाली ओपन कर लेता हूँ मैं। तो नॉर्मली आप यहाँ पे ध्यान दे रहे हो कि मैंने यहाँ पे एक अभी वर्कबुक खोला हुआ है, नॉर्मली एक फाइल खोला है, उसके अलावा कोई भी बिग स्टफ इसमें नहीं है। और एक नॉर्मल अपीयरेंस हमारे सामने किसी भी फाइल का जो आएगा वो होता है नॉर्मल व्यू। अब जैसे मैं यहाँ पे शिफ्ट करता हूँ दूसरे ऑप्शन पे जो कि क्या है, पेज ब्रेक व्यू, इसका क्या यूज है। देखो सबसे पहले तो एक चीज आप समझो, जब भी आप Excel का कोई भी ऑप्शन यूज कर रहे हो और इनकेस आपको उस ऑप्शन के बारे में ब्रीफ में नहीं पता या फिर एक्सप्लेन करना है, तो जब आप अपने माउस को उसके ऊपर लेके जाओगे तो उससे रिलेटेड जो भी डेफिनेशन है वो आपको मिल जाएगा। जैसे इसके डेफिनेशन क्या है कि see where the page break will appear when your document is printed. मतलब कि ये पेज ब्रेक आपको ये बता देगा कि जब आप इस पेज को प्रिंट करोगे तो आपका डेटा कौन से पेज में कौन सा डेटा आने वाला है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको समझाता हूं कि यहाँ पे देखो हमारे पास छोटा सा डेटा है और जाहिर सी बात है कि एक पेज में तो हमारा ये पूरा डेटा प्रिंट नहीं हो पाएगा। एक पेज में मान लो यहाँ तक का डेटा आ गया, फिर दूसरे पेज में इतना आएगा, तो एक पेज में तो नहीं होने वाला। तो मैं क्या करता हूँ, पूरे पेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ देखो ऊपर में लेके जाओगे, क्लिक करोगे तो पूरा पेज यानी कि जो पूरा वर्कबुक है वो आपका सेलेक्ट हो गया। अब आप कर दो सिंपली पेज ब्रेक प्रीव्यू पे क्लिक। जैसे मैं क्लिक करूंगा आप देखो यहाँ पे क्या बता रहा है मुझे कि ये जो पोर्शन है ये आपका पेज वन में प्रिंट होगा और ये वाला जो पोर्शन है कहाँ तक, यहाँ तक, ऑब्टेन तक, ये होगा हमारा पेज टू में प्रिंट। तो यहाँ पे मुझे फटाफट से आंसर मिल गया। अगर मेरे दिमाग में क्वेश्चन चल रहा है कि इसमें से कौन सा पेज मेरा पेज वन में प्रिंट होगा, मतलब कितना डेटा पेज वन में प्रिंट होगा और कितना डेटा पेज टू में प्रिंट होगा, तो उन दोनों का जो एक क्विक अपीयरेंस है वो मेरे सामने आ जाता है। अब जैसे मैं इसे नॉर्मल पे क्लिक करूंगा तो पहले के जैसा नॉर्मल हो जाएगा। तो ये क्या हुआ कि आप एक प्रीव्यू देख रहे हो, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, प्रीव्यू। तो ये आपको प्रीव्यू दिखाता है कि जब आप इसे प्रिंट करोगे तो ये किस व्यू में आपको नजर आने वाला है। अब इसी के साथ बात कर लेते हैं एक बहुत ही ऑप्शन लेआउट की, जो कि है पेज लेआउट। देखो एक चीज मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, ये बात आपको जरूर पता होगी कि ये जो आपके Excel की वर्कबुक है बहुत बड़ी है। मैं इसको छोटा करता हूँ, देखो कितनी बड़ी है ये, मतलब आपका जो डेटा वो बस यहाँ पे आ रहा है और आप देखोगे पेज कितना ज्यादा बड़ा है, बहुत ही ज्यादा बड़ा है और अभी तो पूरा आ ही नहीं पा रहा। आप अगर इसे नीचे करते जाओगे बहुत टाइम लग जाएगा, ये बहुत ही ज्यादा बड़ा है। एक छोटा मैं आपको आंसर दे देता हूँ यहाँ पे, आई होप कि आपको पता होगा, आप Excel इतने टाइम से पढ़ रहे हो तो आपको ये चीजें पता होनी चाहिए। नॉर्मली जो ये एबीसीडी आप देख रहे हो, अगर आप इसे काउंट करते हो वन टू थ्री फोर ऐसे ऐसे करके आप काउंट करते हो, तो ये काउंटिंग जो आपकी जाने वाली है वो है सोलह हजार तीन सौ चौरासी। आप बिल्कुल सही सुन रहे हो, एबीसीडी करके मैं अगर इसे एक एक करके गिनूं तो सोलह हजार तीन सौ चौरासी तक ये काउंटिंग जाएगी, मतलब सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम्स है और दस लाख अड़तालीस हजार पांच सौ छिहत्तर रो है, तो ये बहुत बड़ा है। अब इतने बड़े वर्कबुक में आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि इतना बड़ा पेज रखने की क्या जरूरत है। देखो जो हम बात करें कंपनी की, बड़ी कंपनी में जो बड़ा डेटा होता है तो उसमें हो सकता है डेटा पांच हजार लोगों का हो, दस हजार लोगों का हो, बीस हजार लोगों का हो, तो इसके लिए इस वर्कबुक की लेंथ जो वो इतनी ज्यादा बड़ी होती है कि आपको दिक्कत आने का चांस ना हो। लेकिन ज्यादातर लोग का काम ऐसा होता है कि इस पे काम कर लिया और हमें एक पेज के हिसाब से प्रिंट आउट निकालना है। अब आप बोलोगे इसमें मैं बार-बार कैसे सेट करूंगा कि मेरा पेज इतना बड़ा ये है, तो आप क्या करोगे, सिंपली इस पेज लेआउट पे क्लिक करोगे। इस पे क्लिक करने पे क्या होता है कि आपकी जो ये Excel शीट है ये पेज बाय पेज डिवाइड हो जाएगी। देखो ये आगे पहला पेज, दूसरा पेज, तीसरा, चौथा, पांचवा, तो इस तरीके से जो आपकी ये पूरी वर्कबुक है, बड़ी सी वर्कबुक है, ये पेज बाय पेज डिवाइड हो जाएगी। जिसका फायदा आपको ये मिलता है कि एक पेज के हिसाब से अगर आप डेटा तैयार कर रहे हो तो आप उसे एडजस्ट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे डेटा मेरा ड्यूरेशन तक प्रिंट होगा एक पेज में, अगर मैं ए फोर साइज की बात करूं तो ड्यूरेशन तक जो डेटा वो मेरा एक पेज में आएगा, तो मैं यहाँ तक डेटा प्रिपेयर करूंगा और फिर मुझे आगे का डेटा जो मेरा दूसरे पेज में आएगा। तो इस तरीके से अगर आपको एक पेज के हिसाब से काम करना है, दो पेज के हिसाब से काम करना है, तो आप वो झंझट ही खत्म कर सकते हो। आप क्या कर सकते हो, पेज लेआउट व्यू ले लो और उसके हिसाब से आपको पता चल जाएगा कि एक पेज में कितना एरिया कवर होगा। अब इसे पहले की तरह नॉर्मल कर लेते हैं और बात करते हैं यहाँ पे अगले ऑप्शन की, जो कि है कस्टम व्यू। अब ये कस्टम व्यू क्या होता है इसको समझते हैं। देखो कस्टम का मतलब होता है अपने हिसाब से किसी चीज को कस्टमाइज करना। एग्जाम्पल के लिए अभी आपने देखा कि एक पेज दो पेज के हिसाब से आप कर रहे हो या फिर पेज को ही हमने बांट दिया, लेकिन आप चाह रहे हो कि मैं एक डेटा सेव करके रख लेता हूं, जैसे कि यहाँ पे सुमित का डेटा है और सुमित का मुझे यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डेटा है वो सेट करके रखना है, ताकि जो भी सीनियर आए उनको मैं फटाफट बस इतने का प्रिंट दे दूं कि सर ये जो स्टूडेंट्स हैं इनके डेटा में कुछ गड़बड़ है, तो मुझे सिर्फ इतना डेटा को मार्क करके रखना है। आपने इसको सेलेक्ट किया, कस्टम व्यू पे क्लिक किया और इसे सेव कर लेते हैं। तो सेव करने के लिए मैं ऐड पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे नेम डाल देता हूँ मैं एबीसी, कुछ भी नाम दे सकते हो, मैंने एबीसी किया और कर दिया ओके। अब यहाँ पे देखो क्या होगा कि मैं इसको छोड़ देता हूँ, मान लो सीनियर अगले दिन आए और मुझे उनको बताना है, मैं कस्टम व्यू में गया, यहाँ पे गया और यहाँ पे सिंपली किया शो पे क्लिक। जैसे मैं शो पे क्लिक करूंगा जितना एरिया मैंने सेलेक्ट किया था उतना ही आ गया। दूसरा यहाँ पे क्या कर सकते हो कि आपको अगर इतना ही एरिया प्रिंट करना है, अभी अगर आप इसे प्रिंट करोगे तो इतना एरिया प्रिंट नहीं होगा। देखो मैं शो करता हूँ, कंट्रोल एफ टू किया तो इतना एरिया प्रिंट नहीं होगा, पूरा का पूरा होगा। तो आप क्या कर सकते हो, इसको सेलेक्ट करोगे और यहाँ पे आपको जाना है सिंपल, किसमें जाना है, यहाँ पे पेज लेआउट में, और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है प्रिंट एरिया, इसमें जाके कर देना है सेट प्रिंट एरिया पे क्लिक। अब क्या होगा, मैं कंट्रोल एफ टू करूंगा तो वो जो एरिया है, जैसे सुमित और बलकेश, सिर्फ इन दोनों का डेटा आ रहा है, लेकिन ये पूरा डेटा नहीं आ रहा क्योंकि एक पेज से तो ज्यादा बढ़ गया। सिंपली आपको स्केल टू फिट में जाना है यही पेज लेआउट के सेक्शन में, और इसे भी कर देना वन पेज और इसे भी कर देना वन पेज। इतना करके कंट्रोल एफ टू कर दो और आपका जो पूरा डेटा है, अभी छोटा हो रखा है यहाँ पे, पूरा का पूरा जो डेटा है वो एक पेज में जैसे आना चाहिए उस वे में ये प्रिंट होने के लिए आ जाएगा। तो इस तरीके से भी आप इसका यूज कर सकते हो। फिलहाल मैं इसे पहले की तरह नॉर्मल कर देता हूँ, तो यहीं पे जाके मैं कर दूंगा क्लियर प्रिंट एरिया और इसको भी कर दूंगा पहले की तरह नॉर्मल, ऑटोमेटिक और ऑटोमेटिक। और अब यहाँ पे भी अगर आपको इसको हटाना है जो मैंने कस्टम व्यू किया था, तो आप यहाँ जाके इसको रिमूव या डिलीट पे क्लिक कर दो, ये हट जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट सेक्शन की, जो कि अपीयरेंस से रिलेटेड है, जो कि है शो। इसको बस आपको बहुत ही सिंपल है, इसमें कोई भी स्टफ नहीं है। देखो इस पूरे अगर मैं व्यू टैब की बात करूं तो समझने वाली जो चीज है वो है आपका एक ये वर्कबुक व्यू, दूसरा यहाँ पे जो विंडो सेक्शन है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और इसमें जो दो तीन ऑप्शन है ये बहुत ही ज्यादा काम आते हैं जब आप बड़े डेटा पे काम कर रहे होते हैं। और ये दो ऑप्शंस तो इंपॉर्टेंट है ही, खासकर ये मैक्रो वाला इंपॉर्टेंट। तो फिलहाल हम यहाँ पे बात कर लेते हैं इस ऑप्शन के शो की कि इसका क्या यूज है। देखो यहाँ पे जो आप ये देख रहे हो कि ये जो आपका Excel फाइल है, जैसे मैं इस पे क्लिक करता हूँ, ये ब्लैंक है। अब यहाँ पे देखो ये जो आपको दिख रहे हैं, जो डब्बे दिख रहे हैं, यहाँ पे लाइंस दिख रही है, तो इनको बोलते हैं ग्रिड लाइन। अगर आप इस पे क्लिक करोगे, चेकबॉक्स हटेगा तो ये ग्रिड लाइन हट जाएगी और आपको यहाँ पे ग्रिड लाइन नहीं दिखाई देगी। तो इनकेस अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम आ रही है कि ग्रिड लाइन नहीं दिख रही, तो आपको पता होना चाहिए कि व्यू टैब में जाना है, ग्रिड लाइन पे क्लिक किया और ग्रिड लाइन आ गई। इसी तरीके से हम बात करें ए बी सी डी या वन टू थ्री की, तो आप यहाँ हेडिंग पे क्लिक करोगे तो वो दोनों एरिया भी गायब हो गए। तो इनकेस मान लो अगर आपको लग रहा है कि आपके सिस्टम में कुछ दिक्कत हो गई है, इसमें तो ये आ ही नहीं रहा मेरा Excel जो है software, उसमें कोई प्रॉब्लम है, तो आप ये समझ जाना कि ये जो बेसिक प्रॉब्लम्स आ रही है, जैसे हेडिंग हो गया, ग्रिड लाइन हो गया, फॉर्मूला बार रूलर, तो यहाँ पे ये ऑप्शन चेक नहीं है।
इसी के साथ देखो यहाँ फॉर्मूला बार है, आप इस पे क्लिक करोगे फॉर्मूला बार हट गया, क्लिक किया फॉर्मूला बार आ गया। सेम लाइक मैं बात करूँ रूलर की, तो नॉर्मल व्यू में रूलर का कोई काम नहीं है, लेकिन जब आप लेते हो पेज लेआउट व्यू, यानी कि हर एक को हमने एक पेज बाय पेज बांट दिया, तो यहाँ पे ये जो ऑप्शन आपको दिख रहा है ये इसको रूलर बोला जाता है। मैं जैसे इस पे क्लिक करूंगा देखो यहाँ से वन टू थ्री करके जो आ रहा था वो हट गया, इस पे क्लिक किया तो यहाँ पे देखो वन टू थ्री आ गया। तो ये रूलर होता है जो कि बताता है कि आपके पेज का जो आप लिख रहे हो उसका साइज कितना है। तो यहाँ पे देख पा रहे हो कि सिक्स लेवल का यहाँ पे साइज लिया हुआ है। तो नॉर्मल व्यू में ये ऑप्शन डिसेबल मिलेगा आपको, और अगर आप पेज लेआउट लोगे तो ये ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट सेक्शन की, जो कि है जूम। सबसे पहले यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस मिलते हैं। एक नॉर्मल जूम मिलेगा आपको, जैसे जब आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे 200 परसेंट, एक सौ परसेंट या फिर कम के लिए भी ऑप्शन है। तो ये पूरे पेज पे अप्लाई होता है। मान लो मैंने यहाँ पे 100 पे क्लिक किया या 200 पे क्लिक किया, मैंने किया ओके, तो ये देखो ये बड़ा हो गया। और आप इसी पे जाके अगर कम साइज सेलेक्ट कर लेते हो लाइक 25%, तो आप यहाँ पे देखो कि 200% है, ओके करने पे ये यहाँ पे आ जाएगा 25% पे, और सारी चीजें आपको काफी छोटी यहाँ पे नजर आएंगी। इसका सबसे अच्छा शॉर्टकट मैं आपको बताता हूँ। फिलहाल तो आप 100% जो कि नॉर्मल साइज होता है वो ले लो, और शॉर्टकट क्या है कि कंट्रोल की को होल्ड करके जब आप माउस के स्क्रॉल को ऊपर करते हो तो आपका जो यहाँ पे ये पेज का अपीयरेंस है ये जूम हो जाता है। यहाँ पे देखो कि जूम इन है, और कंट्रोल की को होल्ड करके माउस के स्क्रॉल को जब आप पीछे करोगे तो यहाँ पे होता है जूम आउट। तो zoom in control plus mouse scroll ऊपर की तरफ, और जूम आउट करने के लिए कंट्रोल प्लस माउस स्क्रॉल नीचे की तरफ। इसके साथ ही कई बार क्या होता है कि हमें किसी ऑप्शन को ज्यादा जूम करना है, जैसे कि यहाँ पे जो मैंने लिखा है या फिर ये जो लिखा है, तो इसको मैंने सेलेक्ट किया और जूम टू सिलेक्शन पे क्लिक किया, तो सिर्फ और सिर्फ ये जो एरिया है जिसको मैंने सेलेक्ट किया है सिर्फ उतना ही एरिया जूम होगा। और अगर वो छोटे में लिखा है आपको बड़े में देखना है तो आप उसे इसके लिए यूज कर सकते हो। फिलहाल यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं हंड्रेड परसेंट और ये पहले की तरह नॉर्मल यहाँ पे हो जाएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, जो कि है न्यू विंडो। अगर हम बात करें इस ऑप्शन की तो ये मेनली जो यूज होता है वो होता है कि अगर आप जैसे इस पेज पे काम कर रहे हो और आप चाह रहे हो कि एक मैं बैकअप पेज ले लेता हूँ या फिर एक दूसरा पेज ले लेता हूँ जो कि इसी की तरह हो और कुछ गड़बड़ हो तो एक पेज मेरे पास बैकअप में रहे, एक पर्पज आप ये समझ सकते हो। तो मान लो मैं इस न्यू विंडो पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखो कि वो जो पेज है वो है वन रेशियो वन और ये जो पेज है वो है वन रेशियो टू। और बेसिकली क्या है, ये जो है वो उसी का डुप्लीकेट है और आपस में इंटरलिंक है। अगर दोबारा मैं यहाँ पे न्यू विंडो पे क्लिक करूँ तो यहाँ आ जाएगा वन रेशियो थ्री। अब यहाँ पे देखो पॉइंट समझना, यहाँ पे जो तीनों पेज है इन तीनों में अगर मैं कुछ भी करता हूँ, लाइक ये विशाल कुमार है, मैं इसको कर देता हूँ यहाँ पे अमित नेगी, मैंने किया एंटर किया, अब यहाँ पे आप नोटिस करना कि जो दूसरा पेज है, जैसे मैं यहाँ पे दूसरे पे आता हूँ वन रेशियो टू पे, तो यहाँ पे भी नाम चेंज, और अगर मैं आया यहाँ पे इस वाले पे वन रेशियो वन पे, तो यहाँ पे भी नाम चेंज। तो तीनों आपस में इंटरलिंक है, बस ये है कि आपने इसका डुप्लीकेट बना लिया है। और कुछ ऐसे टास्क आ जाते हैं जिसमें आपको मल्टीपल पेजेस पे एक ही बार में काम करना है, तो उस जगह पे भी आप इसका यूज कर सकते हो। अगर आप अरेंज ऑल पे क्लिक करते हो और यहाँ पे कोई भी ऑप्शन ले लेते हो लाइक टाइल्ड, वर्टिकल, कास्केड, आपने किया ये क्लिक और किया ओके, तो जो तीनों पेजेस आपने लिए हैं वो तीनों पेजेस आपको एक साथ मिल जाएंगे। अभी ये समझ में नहीं आ रहा होगा, मैं दोबारा करके बताता हूँ। अरेंज पे गए हम और यहाँ पे वर्टिकल सेलेक्ट कर लो आप, कर लो ओके। तो आप देखो यहाँ पे तीनों पेजेस, जैसे कि ये वाला पेज हो गया, ये हो गया और ये हो गया, ये तीनों पेजेस ऑन स्क्रीन आपके सामने आ जाएंगे। अगर मैं यहाँ डीसीए में जाके कर दूं एमसीए, लाइक यहाँ किया, तो आप देखो तीनों में एक ही बार चेंज हो रहा है, इसमें भी, इसमें भी और इसमें भी। तो बेसिकली क्या है, एक तरीके का आप ये समझ लो कि क्लोन बना देता है ये, जिसमें जो काम आप यहाँ कर रहे हो वही काम वहां पे भी हो रहा है। और हो सकता है कि आपको ऑफिस में कोई ऐसा टास्क मिले जहां पे इसकी आपको जरूरत पड़ जाए। बेसिकली क्या है कि अभी आप इसकी नॉलेज रखो, जब टास्क आएगा तो ये आपके दिमाग में ऑलरेडी किक करेगा कि इस ऑप्शन की मदद से आप ये काम कर सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और वो है freeze panes. और ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो कि interviews में सबसे ज्यादा पूछा जाता है और इसके बारे में आपको जरूर पता भी होना चाहिए और आपकी प्रैक्टिस भी होनी चाहिए। देखो क्या है, अब मान लो कि आप ऑफिस में काम कर रहे हो, ठीक है, और वहां पे आपके पास डेटा है। यहाँ पे मैं एक चीज और ऐड कर देता हूँ जिससे आपको आसानी होगी इस चीज को समझने में। तो मैं यहाँ पे एक कॉलम इंसर्ट करता हूँ, मैंने यहाँ पे लिखा आईडी नंबर इस तरीके से, और मैं सेम यही फॉर्मेट अप्लाई कर देता हूँ इस पे, ठीक है। और यहाँ लिखा हमने one zero zero one, one zero zero two, और इसी को हम डबल टैप करते हैं ताकि यही एक फॉर्मेट सब पे अप्लाई हो जाए। अब यहाँ पॉइंट समझना कि यहाँ पे डेटा है आपके पास 1076, अब अगली एंट्री क्या होगी 1077, राइट। लेकिन यहाँ पे मुझे ऊपर पता नहीं चल रहा कि ये कौन सा सेक्शन है, नाम का सेक्शन है, ये डिपार्टमेंट का है, यहाँ पे ऊपर लिखा आना चाहिए। तो ज्यादातर ऑफिसेस में क्या होता है कि ये जो ऊपर वाला आपका जो हेडिंग सेक्शन है इसको फ्रीज कर दिया जाता है ताकि आप नीचे काम करते रहो और ऊपर के जो कॉलम्स है वो आपको दिखाई दे। तो बेसिकली हम क्या करेंगे, यहाँ पे आएंगे View Tab में और freeze panes में जाके यहाँ पे देखो ऑप्शन मिलता है फ्रीज टॉप रो का, आपको इसे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप देखो मैं नीचे आ रहा हूं तो आप देखो वो हमारा वहीं पे फ्रीज है। मैं यहाँ पे एंट्री कर रहा हूँ लेकिन वो अभी भी फ्रीज है, चाहे मैं ऊपर जाऊं या फिर नीचे आऊं। तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको पहले की तरह नॉर्मल करना है, आपको सिंपली अनफ्रीज पेन्स पे क्लिक करना है, तो ये अनफ्रीज हो गया।
इसी के साथ यही काम कर सकते हो आप कॉलम के लिए, जैसे अभी हमारा जो डेटा था, लाइक ये हमारा डेटा है और इस डेटा में मुझे इसको फ्रीज करना है, तो मैं यहाँ पे आऊंगा फ्रीज पे और फ्रीज फर्स्ट कॉलम पे मैंने क्लिक किया। तो अब यहाँ पे देखो जैसे मैं आगे जाऊंगा तो ये फ्रीज हो गया है, जो पहला वाला सेक्शन आप नोटिस कर पा रहे होंगे। मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर देता हूँ, आपको देखने में आसानी होगी। तो ये देखो मैं आगे जा रहा हूँ पर हमारा जो पहला वाला कॉलम है वो फ्रीज है। तो कई बार क्या होता है ऑफिसेस में कई बार डेटा मिलेगा आपको वर्टिकल, ये होता है वर्टिकल डेटा जिसमें हमें नीचे एंट्री करनी होती है, और कई बार आपको डेटा मिल सकता है हॉरिजॉन्टल जिसमें हमें आगे के सेक्शंस में एंट्रीज करनी है। तो अगर आगे के सेक्शन में एंट्रीज करनी है आप कॉलम को फ्रीज कर दो तो फ्रीज कॉलम्स किया हमने, और अगर ऊपर के बिहाफ पे हमें चेक करना है डेटा या फिर एंट्री करनी है तो फ्रीज टॉप रो हमने कर दिया। फिलहाल मैं इसे कर देता हूँ अनफ्रीज और ये पहले की तरह नॉर्मल हो गया। अब यहाँ पे बात करते हैं दूसरे काम की जो कि होता है स्प्लिट। कई बार आपको ऑफिस में डेटा ऐसे मिलेगा कि भाई ये वाला जो डेटा है ये एज इट इज ऐसा ही रहना है, आपको नीचे वाले डेटा में करेक्शन करना है या चेंजेस करने हैं। तो आप इतने एरिया को सेलेक्ट करते हो और आपने किया स्प्लिट। अब स्प्लिट करने पे क्या होगा कि ये जो एरिया है ये फ्रीज हो गया। पहली बात तो स्प्लिट मतलब यहाँ से बट गया और ये वाला एरिया फ्रीज हो गया है। अब जैसे मैं नीचे काम करूंगा तो देखो नीचे की चीजें जा रही है। अब यहाँ पे पॉइंट समझना, freeze panes किया तो सिर्फ और सिर्फ क्या है कि हमने टॉप रो को फ्रीज किया था, लेकिन अगर आप यहाँ देखो तो यहाँ पे क्या सीन है कि आपने इस एरिया को मतलब यहाँ तक के एरिया को फ्रीज कर दिया है और अब आप जो भी काम कर रहे हो उसके नीचे कर रहे हो तो इतने एरिया को आप लुकअप कर पा रहे हो। तो freeze panes में आपको सिर्फ ऊपर वाले रो या कॉलम का ऑप्शन मिलता है, लेकिन स्प्लिट की मदद से आप जितने एरिया को चाहो उतने को फ्रीज करके रख सकते हो। और अगर आपको इसे पहले जैसा नॉर्मल करना है तो जस्ट आपको एक सिंगल क्लिक करना है स्प्लिट पे, पहले जैसे नॉर्मल हो जाएगा। इसी के साथ अगर ये जो पूरी विंडो है जो आपको दिख रही है डेटा फॉर प्रैक्टिस, मुझे इसको गायब करना है तो मैं हाइड पे क्लिक कर दूंगा तो वो वाली जो विंडो है वो गायब हो गई। अब किसी भी दूसरे विंडो पे आके आप अनहाइड पे क्लिक करो और ये बताएगा कि आप किस वर्कबुक को अनहाइड करना चाहते हो। तो मैंने डेटा फॉर प्रैक्टिस को अभी अभी हाइड किया था, जो मेरी ये फाइल थी दूसरी वाली, मैं इसे ओके करता हूँ, वो वाली फाइल यहाँ पे वापस आ जाएगी। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की जो कि है व्यू साइड बाय साइड। तो जैसे कि आप देख रहे हो कि मैं एक इस वर्कबुक पे आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ और एक ये वाली वर्कबुक है जिसपे मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो मैं चाह रहा हूँ ये दोनों आमने सामने आ जाए, जो भी मुझे काम करना है वो मैं देख देख के कर लूँ। तो आप यहाँ पे करोगे व्यू साइड बाय साइड। अब ये पूछ रहा है एक वर्कबुक तो आपकी हो गई ये, दूसरी वर्कबुक कौन है जो आपको साइड में रखनी है, तो मैंने बोला डेटा फॉर प्रैक्टिस, मैंने किया ओके। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा कि ये वाली जो वर्कबुक है ये आ गई सामने और ये वाली वर्कबुक आ गई नीचे, जो कि आप देख पा रहे हो। और यहाँ पे क्या है, अभी ये सिंक्रोनस स्क्रोलिंग इस पे अप्लाई है, मतलब सिंक्रोनाइज हो रखा है कि अगर मैं इसको स्क्रॉल कर रहा हूं तो नीचे वाला भी स्क्रॉल हो रहा है। देखो ये वाला भी स्क्रॉल हो रहा है तो ऊपर वाला भी स्क्रॉल, ये स्क्रॉल हो रहा है तो ऊपर वाला भी स्क्रॉल।
और अगर मैं ये वाला ऑप्शन हटा दूं, जैसे सिंक्रोनाइज है, मैंने इसको हटा दिया, तो अब यहाँ पे क्या होगा कि ये वाला हट गया, सिर्फ एक ही एरिया जो है वो स्क्रॉल होगा। देखो नीचे पे कोई असर नहीं पड़ेगा इसका, देख रहे हो आप, या फिर मैं इस पे कर रहा हूं तो ऊपर में कोई असर नहीं पड़ेगा। तो बेसिकली क्या है कि अगर आप दो विंडो पे काम कर रहे हो, दो आपके वर्कबुक है, तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, व्यू साइड बाय साइड आपने रख लिया। अगर दोनों डेटा में आपको एक साथ स्क्रोलिंग करनी है तो आप ये वाला ऑप्शन क्लिक कर दो। मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब देखो दोनों पे स्क्रोलिंग एक साथ अप्लाई हो रही है, और अगर मैं हटा दूंगा तो उसके बाद क्या होगा कि स्क्रोलिंग अलग-अलग अप्लाई होगी। इसके साथ ही मान लो कि अगर आप किसी विंडो की साइज को रिसाइज करते हो, एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आपको शो करूं कि लाइक मैंने इसको बड़ा कर दिया और मुझे इसे पहले एक तरह नॉर्मल करना है जैसे अभी था, तो मैं करूंगा रीसेट विंडो पोजीशन, तो ये दोबारा से अपनी जगह पे, जैसे कि मतलब स्प्लिटिंग मोड पे था साइड बाय साइड में, वैसे ये आ जाएगा। और जैसे आप इस पे दोबारा क्लिक करते हो तो पहले की तरह ये नॉर्मल हो जाएगा। सो आई होप कि ये दोनों ऑप्शंस आपको क्लियर हो गए होंगे। अब यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन के बारे में आपको बता दूं जो कि है switch window. और अगर आपने मेरा वी लुकअप का ट्यूटोरियल देखा होगा जिसमें हम क्या करते हैं V lookup on multiple workbook, तो आप इस switch window का यूज आपको पता होना चाहिए। क्यों, मैं समझाता हूं। देखो जब वी लुकअप आप मल्टीपल वर्कबुक पे लगाते हो तो वहां पे क्या होता है कि आपको दूसरे वर्कबुक से भी डेटा सेलेक्ट करना है। एग्जाम्पल के लिए मान लो कि एक वर्कबुक है हमारा ये, ठीक है, और यही सेम आईडी नंबर जो है, मैं कॉपी एक काम करता हूँ, इसमें डेटा है बहुत ही ज्यादा, हम क्या करते हैं कोई ऐसा डेटा ले लेते हैं जैसे ये सिंपल सा डेटा है हमारे पास, ठीक है, ये हमने लिया, इसको हम करते हैं नॉर्मल, फिलहाल के लिए इसको हम हटा देते हैं यहाँ से, और मैं यही आईडी नंबर ले लेता हूँ, कॉपी किया मैंने, कंट्रोल एन कर लेते हैं, एक नया वर्कबुक ले लेते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ मैं, और इसमें से जो सैलरी वाला पोर्शन है ये यहाँ से हटा के मैं यहाँ पे दे देता हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पे एक चीज समझ जाओ आप कि आधा डेटा है मेरा इस वाली वर्कबुक पे जो कि है डेटा फॉर प्रैक्टिस, और आधा जो डेटा है वो बुक टू पे है। मैं इसको सेव कर लेता हूँ, तो मैंने सेव किया इसको, ब्राउज पे गया मैं, और मैंने क्या यहाँ पे माई डेटा टू इसके नाम से मैंने सेव कर लिया। अब यहाँ पॉइंट समझना, मुझे यहाँ पे वी लुकअप लगाना है जिसमें मैं डेटा को फेच कर रहा हूँ कहाँ से, दूसरे वर्कबुक से। तो मैं यहाँ पे पहले तो चीजों को मेंशन कर देता हूँ, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। जैसे कि यहाँ पे है आईडी नंबर, और यही आईडी नंबर है यहाँ पे भी, और मुझे यहाँ पे क्या करना है, इसके डेजिग्नेशन उठानी है। किससे उठानी है, आईडी नंबर से, कि मैं यहाँ पे कोई भी आईडी नंबर डालूं उसके डेजिग्नेशन यहाँ से आ जाए, क्योंकि दोनों में सेम आईडी नंबर है, तो ये एक इंटरलिंक पोर्शन आ गया। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे आएंगे, मैंने आईडी नंबर डाला, ये वाला आईडी दे देता हूँ मैं ई एस वन जीरो फाइव, यहाँ पे आया किया पेस्ट। हम करते हैं यहाँ सिंपल इक्वल, मैंने किया यहाँ पे वी लुकअप। अब यहाँ बात करते हैं लुकअप वैल्यू की, तो ये वो लुकअप वैल्यू है जिसके भी पे मुझे डेजिग्नेशन चाहिए, मैंने किया कोमा। अब बात करते हैं टेबल अरे की, तो मैं दूसरे वर्कबुक पे ऐसे सीधा सीधा नहीं जा सकता टेबल सेलेक्ट करने के लिए, तो मुझे View Tab में जाना पड़ेगा, switch window पे क्लिक करके यहाँ पे जो ऑप्शन है माई डेटा टू जो कि यही है, और दूसरा डेटा फॉर प्रैक्टिस, मैं इस पे जाऊंगा। यहाँ आ गए हम।
मैंने क्या किया, इस वाले टेबल अरे को सेलेक्ट कर लिया, पूरे को। सेलेक्ट करने के बाद हम करेंगे कोमा, और यहाँ पे देखो क्या बता रहा है, कॉलम इंडेक्स नंबर। तो एक दो तीन, इसका कॉलम इंडेक्स नंबर क्या है, तीन कोमा जीरो, और करेंगे एंटर। जैसे मैं एंटर करूंगा आप देखो यहाँ पे 105 का क्या है, हेल्पर है, और वो चीज यहाँ पे आ जाती है। तो जब आप वी लुकअप यूज करोगे, ये सवाल कई बार इंटरव्यू में आता है कि V lookup on multiple workbook लगा के दिखाओ, अलग-अलग वर्कबुक या अलग-अलग फाइल पे कैसे लाओगे। तो ज्यादातर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई सिंपल वी लुकअप की तरह लगाने लग जाते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको switch window का यूज करके डिफरेंट वर्कबुक पे वी लुकअप लगाना होता है, तभी ये पॉसिबल हो पाता है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं लास्ट ऑप्शन की, जो कि है मैक्रो, क्योंकि ऑलरेडी वीडियो काफी लंबी हो गई है, जिसके लिए मैं आपको सॉरी बोलना चाहूंगा। तो यहाँ पे हम लास्ट ऑप्शन की बात करते हैं जो कि है मैक्रो। देखो मैक्रो का यूज होता है स्टेप्स को रिकॉर्ड करने के लिए। अब ऑलरेडी मैं इसके ऊपर काफी वीडियोस बना चुका हूं, बट एक छोटा सा हम ओवरव्यू देखते हैं, हम ब्रीफ में नहीं समझेंगे इसे, छोटा ओवरव्यू देखेंगे। सबसे पहले मैक्रो का यूज मैं क्या बता रहा हूं, आपके स्टेप्स को रिकॉर्ड करने के लिए। जैसे मान लो कि यहाँ पे मैं मैक्रो पे क्लिक करता हूं और रिकॉर्ड मैक्रो पे क्लिक करता हूं। यहाँ पे मैं मैक्रो का नाम दे देता हूं ए बी सी डी, ये मैंने मैक्रो का नाम दिया। और एक शॉर्टकट की आपको बनानी होती है उस मैक्रो को अप्लाई करने के लिए। तो मैं यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट एच प्रेस करता हूँ। अब यहाँ पे मैंने कंट्रोल शिफ्ट एच प्रेस किया है, कंट्रोल एच क्यों नहीं किया? देखो कंट्रोल एच का मतलब ऑलरेडी होता है जो कि है रिप्लेस, लेकिन कंट्रोल शिफ्ट एच का मतलब कुछ नहीं होता। तो यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट एच मैंने इसलिए यूज किया है ताकि ये जो हमारा software है Excel, ये कंफ्यूज ना हो कि मुझे रिप्लेस करना है या फिर मैक्रो चलाना है। तो इसलिए हमने कंट्रोल शिफ्ट प्लस एच लिया है। मैं करूंगा ओके। जैसे मैं ओके करूंगा मैक्रो आपका यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है। आप डेवलपर टैब में देखोगे यहाँ पे स्टॉप रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ रहा है। तो अब मैं जो जो काम करूंगा वो सब रिकॉर्ड होगा। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ यहाँ पे कि मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ इस वाली रेंज को। पहला मैंने सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इसे कॉपी करूंगा। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे आऊंगा जे में और मैं इसे कर दूंगा पेस्ट। इसके बाद मैं क्या करता हूँ, इसका जो कलर है वो मैं कर देता हूँ यहाँ पे ग्रीन, पूरे पे ग्रीन अप्लाई किया मैंने। ऊपर वाले को सेलेक्ट करूंगा मैं और यहाँ पे मैं इसका कलर कर देता हूँ ब्लू और इसका जो टेक्स्ट कलर है वो मैंने किया व्हाइट। इसमें मुझे ये कलर बेटर नहीं लग रहा, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और ये वाला जो कलर है वो मैं अप्लाई कर देता हूँ। टेक्स्ट कलर मैंने किया इस पे ब्लैक और यहाँ पे फिर मैं गया, मैं फॉन्ट चेंज कर लेता हूँ, मैं ये वाला फॉन्ट ले लेता हूँ और इसको कर देता हूँ अलाइन सेंटर और इसके अलावा मैं एक साइज इसका बड़ा कर देता हूँ। अब आप देखो मैंने इसमें कितनी चीजें की, बहुत सारी चीजें की, लेकिन जब मैं मैक्रो अभी चला रखा है मैंने तो सब रिकॉर्ड हो रहा है। तो दोबारा जब मुझे ये करना होगा तो मुझे सिर्फ एक बटन प्रेस करना है, सब कुछ अपने आप हो जाएगा। देखो कैसे, तो मैं क्या करता हूँ, पहले तो डेवलपर में जाता हूँ या फिर आप यहाँ View Tab में चले जाओ, मैक्रो पे जाके यहाँ स्टॉप रिकॉर्डिंग पे क्लिक करो, आपका जो मैक्रो है वो रिकॉर्ड हो चुका है।
अब देखो मैं आता हूँ दूसरे डेटा पे, मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट करूंगा। सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट और एच प्रेस कर दूंगा। आप देखो जैसे मैंने कंट्रोल शिफ्ट एच प्रेस किया तो वो सारा काम जो मैंने अभी एक एक करके किया था इस वाले शीट पे, यानी इस वाले वर्कबुक पे, वो सब कुछ मुझे करने की जरूरत नहीं पड़ी। मैंने बटन दबाया, ऑटोमेटिकली यहाँ पे हो गया। देखो मैं फिर से करके बताता हूँ, मैंने इसको सेलेक्ट किया, डिलीट कर दिया, यहाँ पे कुछ नहीं है। मैं क्या करूंगा, दोबारा से इसको सेलेक्ट करता हूँ और कंट्रोल शिफ्ट एच प्रेस करता हूँ, तो एक ही बार में वो सारी एक्टिविटी यहाँ पे अप्लाई हो गई। तो मैक्रो का जो सीधा यूज है वो है आपके स्टेप्स को रिकॉर्ड करना, और आप उसी रिकॉर्डिंग को बार-बार यूज कर सकते हो अपने मल्टीपल टास्क को एक सिंगल अटेम्प्ट करने के लिए। ज्यादातर जो डेटा एंट्री software बनाए जाते हैं या फिर कई ऐसे बड़े टास्क होते हैं, attendance sheet, professional attendance sheet वगैरह जब बनते हैं तो वहां पे मैक्रो का यूज होता है। आई होप कि गाइस View Tab में जितने भी ऑप्शन है वो आपको क्लियर हुए हो और ये जितने भी ऑप्शन है वो आपको समझ में आए हो अच्छे से। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और प्लीज एक छोटा सा कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.